अगर इस लेक्चर से रिलेटेड आपको कोई क्वेरी है तो आप मुझे इन social media platform में फॉलो कर सकते हैं और फर्दर लेक्चर की अपडेट्स के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।
Hello everyone, my name is Tarun Singh Chuphal and welcome to Learning Academy. तो आज हम शुरू करने वाले हैं लेक्चर नंबर 9, जहां पे मैं आपको टाइप्स ऑफ फंक्शन बताने वाला हूं। कुल मिला के हमें तीन टाइप्स ऑफ फंक्शन यहाँ पे देखने हैं। उसका नाम है वन वन, मैनी वन और onto function. उससे पहले मैं आपको क्विक रिकैप करवाने वाला हूँ जो कि हमने क्लास इलेवेंथ में पढ़ा हुआ है। हमने क्लास इलेवेंथ में फंक्शन के बारे में पढ़ा है, यानी कि उसकी बेसिक डेफिनेशन क्या होती है और उससे रिलेटेड जितने भी कॉन्सेप्ट है वो चीज़ें हमने देखी थी। तो इस क्लास में हम लोग देखने वाले हैं टाइप्स ऑफ फंक्शन। सबसे पहले तो जैसा कि मैंने बताया हम लोग एक क्विक रिकैप लेंगे। अदरवाइज़ अगर आपको डिटेल में जानना है या फिर रिवीजन करना है कि क्लास इलेवेंथ में हमने क्या-क्या पढ़ा था फंक्शन में, तो ऊपर आई बटन में आपको लिंक मिल रहा होगा, उसमें आप जाके उन वीडियोस को देख सकते हो जिसमें मैंने फंक्शन बताया हुआ है। अदरवाइज़ मैं यहाँ पे आपको एक छोटा सा ब्रीफ रिवीजन करवाने वाला हूँ। तो उसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन यहाँ पे लिखा हुआ है। हमने कुछ इस तरीके का देखा हुआ था क्लास इलेवेंथ में। क्वेश्चन क्या कहता था, let f be a function from this set to this set. कहीं पे हमारे पास f such that N to N इस तरीके से भी रहता था, कहीं पे हमारे पास function such that R to R इस तरीके से भी रहता था, यानी कि हमें सेट बताता था। यहाँ पे वो सेट कौन है, ये है और एक ये है। इनका मैं नाम भी दे सकता हूँ। सपोज that मैंने इसको नाम दे दिया ए और इसको नाम दे दिया बी, तो ये दोनों हमारे पास क्या है, इसमें सेट है, ठीक है। इन दोनों सेट पे हमें क्या लगाना है, ये फंक्शन लगाना है। फंक्शन का नाम क्या है, एफ। अच्छा, उसके बाद डिफाइंड करता था और डिफाइंड यहाँ पे इस क्वेश्चन में कैसे करा हुआ है, f x is equals to x plus one. कहीं पे हमारे पास इस तरीके से भी रहता था, f x is equals to two x दे देता था या फिर f x is equals to x square मिलता था। तो अलग-अलग तरीके के फंक्शन हमें देखने को मिलते थे। तो इस तरीके का क्वेश्चन रहता था। और यहाँ पे हमारे पास क्वेश्चन में मैंने बोला हुआ है कि एरो डायग्राम बनाना है, ठीक है। अब इसकी जो बेसिक डेफिनेशन है वो पहले मैं बता देता हूँ। बेसिक डेफिनेशन ये कहती है कि फंक्शन क्या होता है, एक स्पेशल टाइप का रिलेशन होता है जो एक सर्टेन कंडीशन फुलफिल करता है। यही मैंने क्लास इलेवेंथ में भी बताया हुआ था। अच्छा, वो कंडीशन क्या होती है, कंडीशन ये होती है कि एक एलिमेंट की एक से ज़्यादा इमेज देखने को नहीं मिलेगी। अगर ऐसा हो रहा होगा तो वो रिलेशन फंक्शन नहीं कहलाएगा, अदरवाइज बाकी सारे केसेस में वो रिलेशन हमारा फंक्शन बन जाता है। अच्छा, यहाँ पे एक और कंडीशन थी कि अगर हमारे पास मान लीजिए दो या तीन एलिमेंट्स हैं, उनकी एक इमेज बन रही है, तो ये तो हमारा अलाउड रहता है किस केस में, फंक्शन के केस में। ये वाला अलाउड नहीं रहता है। तो फंक्शन देखते हुए हमें जस्ट इतना देखना होता है क्या किसी एलिमेंट की एक से ज़्यादा इमेज तो नहीं मिल रही। अगर ऐसा हो रहा है तो सिंपल क्या कहेगा, रिलेशन रहेगा, अदरवाइज वो फंक्शन बन जाएगा।
तो वही चीज़ें यहाँ पे देखनी है। अब इस वाले क्वेश्चन को करने के लिए मैं पहले एरो डायग्राम बना लेता हूँ। ये सेट ए हो गया, ये सेट बी हो गया। एलिमेंट्स लिख लेते हैं वन टू थ्री फोर और इस वाले में है वन टू थ्री फोर और फाइव। एक तो ये बेसिक तरीका हो गया जो मैंने डेफिनेशन के हिसाब से बताया आपको। एक दूसरा तरीका ये भी होता है फंक्शन को समझने का कि जो भी हमारे पास फंक्शन है उसमें हम पहले इनपुट देते हैं और बदले में हमें क्या मिलता है, आउटपुट मिलता है। तो ये दोनों तरीके मैंने समझाए हुए थे। वही चीज़ यहाँ पे हमें करनी है। देखिए हम यहाँ से इस सेट से वन रखेंगे इस फंक्शन में, एफ वन रखा, एक्स की जगह पे भी क्या आएगा, वन प्लस वन कितना मिल जाएगा, टू। यानी कि इस फंक्शन के हिसाब से वन की इमेज क्या मिल रही है हमें, टू। इमेज बोलते थे, वन की इमेज क्या मिली, टू मिली। इसी तरीके से अगर आप टू रखोगे तो टू प्लस वन करने पे हमें क्या मिलेगा, थ्री मिलेगा। तो टू की इमेज थ्री हो गई, थ्री की इमेज फोर हो गई और फोर की इमेज क्या हो गई, फाइव हो गई। अच्छा, फंक्शन के केस में एक और चीज़ का ध्यान रखना होता था क्या, कि इस सेट में जितने भी एलिमेंट्स हैं उनकी कोई ना कोई इमेज देखने को हमें मिले, ठीक है। अच्छा, ये इस कंडीशन को फुलफिल कर रहा है। कौन सी कंडीशन? पहली तो ये एक एलिमेंट की एक से ज़्यादा इमेज यहाँ पे कहीं भी दिखने को नहीं मिलने वाली। अच्छा, यहाँ पे ये भी हो सकता था कि दो या तीन की एक ही इमेज देखने को मिल जाए, वो चलता, वो फंक्शन के केस में अलाउड है, अलाउड ये वाली बात नहीं है। तो इसका मतलब ये रिलेशन जो हमें गिवन था ये क्या है, एक फंक्शन है और ऑलरेडी वो बोल भी रहा है लेट एफ बी या फंक्शन। तो ये हमारा पास क्या रहा, इसका एरो डायग्राम रहा। तो इस तरीके से हमने वहाँ पे क्वेश्चंस देखे थे। अदरवाइज आपको और डिटेल में अगर जानना है तो जैसे कि मैंने बताया आई बटन पे आपको लिंक मिल रहा होगा, वहाँ पे जाके आप उन वीडियो को देख सकते हैं। इसके बाद मैं आपको बताता हूँ जो क्लास ट्वेल्थ में हमने सीखना है। तो सबसे पहले हम सीखेंगे one one function क्या होता है। तो one one function के बारे में समझते हैं और आप अपनी नोटबुक और पेन निकाल सकते हैं और जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं यहाँ पे बताऊंगा उनको नोट डाउन कर सकते हैं, ताकि आपको एग्जाम में जब आप अपेयर हों तो वहाँ पे रिवीजन करते समय कोई भी प्रॉब्लम ना हो। तो सबसे पहले देखते हैं one one function के बारे में। यहाँ पे है One One Injective भी लिखा हुआ है। तो, तो सबसे पहली इंपॉर्टेंट बात, One one function को हम क्या कहते हैं, इंजेक्टिव भी बोलते हैं, क्योंकि आगे NCERT में जो क्वेश्चंस मिलते हैं हमें प्रूफ करने को बोलता है, प्रूफ करो कि ये One One होगा। आपको एक फंक्शन दे देगा और कहेगा One One है प्रूफ करो, या फिर वहाँ पे लिखेगा इंजेक्टिव है ये प्रूफ करो। तो वहाँ पे कंफ्यूजन ना हो इस वजह से पहले ही बता रहा हूँ कि One One को इंजेक्टिव भी बोलते हैं। डेफिनेशन यहाँ पे गिवन है, इस डेफिनेशन को रीड करते हैं। A function f x to y, function अभी अभी हमने एक क्विक रिकैप लिया हुआ था फंक्शन क्या होता है। तो उन्हीं फंक्शन को कुछ हमारे One One कहलाते हैं, कुछ मैनी वन कहलाते हैं और कुछ जो बचे रह गए वो ऑन्टो कहलाते हैं। अब उनकी कंडीशंस क्या हैं वो इस डेफिनेशन में गिवन है। कंडीशन देखते हैं कि कब कोई फंक्शन One One कहलाएगा या फिर इंजेक्टिव कहलाएगा।
तो ये कहता है कि अगर कोई फंक्शन है x to y जा रहा है, x to y यानी कि सेट, कोई भी सेट हो सकता है, is said to be one one if the images of distinct elements of x under f are distinct. That इसके बाद जो भी पोर्शन है वो मैथमेटिकल फॉर्म है, उसको बाद में देखेंगे, पहले इतनी बात समझ लेते हैं। तो इतनी बात का कंक्लूजन ये है, ये बस इतना कह रहा है कि जो भी x set होगा हमारे पास, ये वाला, उसके डिस्टिंक्ट एलिमेंट्स के लिए हमें डिस्टिंक्ट इमेजेस हमें देखने को मिलनी चाहिए। तो वही चीज़ हमें हर फंक्शन में चेक करनी है। सपोज that मैंने ये एग्जाम्पल लिया, इस एग्जाम्पल में मैंने एरो डायग्राम से समझाने की कोशिश करी, क्योंकि एरो डायग्राम से अगर आप समझने जाओगे तो काफ़ी ईजिली आपको समझ में आएगा। यहाँ पे मैंने दो सेट लिए, एक्स और वाई, इसमें है ए बी सी और यहाँ पे वन टू थ्री। इसमें कोई फंक्शन लग रहा होगा, सपोज that मैं कह देता हूँ कि वो है एफ वन। अब मैंने डिफाइन नहीं करा, सही है, इससे पिछले क्वेश्चन में हमने देखा था ना फंक्शन डिफाइन भी किया जाता है, बट मैं यहाँ पे एज ए एग्जांपल ले रहा हूँ तो मैं फंक्शन डिफाइन नहीं कर रहा हूँ। मैं सिंपल इतना कह रहा हूँ कि इस पूरे सेट में, इन दोनों सेट में फंक्शन लग रहा है एफ वन, जिसमें कि ए की इमेज वन मिल रही है, बी की इमेज थ्री मिल रही है और सी की इमेज टू मिल रही है। तो एक चीज़ देखो, क्या जो इस डेफिनेशन ने कहा वही इस बात ने फॉलो किया? इसने बिल्कुल फॉलो किया। इसने क्या कहा इस डेफिनेशन ने कि एक्स सेट के डिस्टिंक्ट एलिमेंट्स के लिए हमें डिस्टिंक्ट इमेजेस मिलनी चाहिए वाई में, ये है ना वाई, और फंक्शन कौन सा लग रहा है, एफ वन लग रहा है। तो यानी कि ए की इमेज वन मिल रही है, ठीक है, बी की इमेज थ्री मिल रही है, सी की इमेज भी क्या मिल रही है, अलग मिल रही है, यानी कि टू मिल रही है। तो कुल मिला के यहाँ पे रहने वाले जितने भी अलग अलग एलिमेंट्स हैं उनके लिए हमें अलग अलग इमेजेस देखने को मिल रही है। इस बात का ये मतलब हुआ कि ये फंक्शन हमारा क्या हो जाएगा, वन वन हो जाएगा, जिसको कि हम इंजेक्टिव भी बोल सकते हैं। तो डेफिनेशन हमारी ये कहती है। इसके बाद का पोर्शन जो है वो मैथमेटिकल फॉर्म है इसी बात को समझने का, यानी कि डेफिनेशन में सिर्फ इतनी ही बात कही गई है, यही होना चाहिए अगर फंक्शन वन वन कहलाना है तो। इसी बात को मैं इस वाले क्वेश्चन में भी अप्लाई करता हूँ, ठीक है। यहाँ पे हमारे पास एक्स सेट है और वाई सेट है, अगेन सेम मैंने क्या लिए हुए हैं, एलिमेंट्स लिए हैं। इसमें सपोज that एक फंक्शन लग रहा है जो कि है एफ टू नाम का, ठीक है। इसमें क्या हुआ, इस फंक्शन में ए रखने पे हमें टू मिला, बी रखने पे भी थ्री मिला, ठीक है। आप कहोगे कि यहाँ पे भी क्या हो रहा है, ए और बी की अलग अलग इमेज देखने को मिल रही है, ठीक हो गया, यानी कि जो कंडीशन बोल रही थी फुलफिल कर रहा है। तो आप कहोगे कि ये क्या हो गया, एक वन one function हो गया। बट यहाँ पे एक ट्विस्ट है। ट्विस्ट क्या है कि ये एक फंक्शन है ही नहीं। तो वन वन, मैनी वन या ऑन्टो जब भी कहलाएगा तो पहले फंक्शन भी तो होना चाहिए। तो आपको कंफ्यूज करने के लिए वहाँ पे ऐसा भी क्वेश्चन बनाया जा सकता है वन मार्क में कि आपको एक क्वेश्चन दे दे इस फॉर्म का और यहाँ पे आपको कहे कि वन वन है या ऑन्टो है या मैनी वन है, चेक करो। बट आपको पहले ये चेक करना है कि वो फंक्शन बन भी रहा है या नहीं बन रहा है। अच्छा, यहाँ पे क्यों नहीं बन रहा है? यहाँ पे इसलिए नहीं बन रहा क्योंकि यहाँ पे सी के लिए कोई भी इमेज देखने को नहीं मिल रही। अभी अभी जब मैंने क्विक रिकैप करवाया था वहाँ पे मैंने बोला भी है और क्लास इलेवन की वीडियोस में भी बोला है कि यहाँ पे रहने वाले जितने भी एलिमेंट्स हैं उनके लिए कोई ना कोई इमेज देखनी चाहिए।
और फंक्शन की जो डेफिनेशन है उसे फुलफिल करना चाहिए। यहाँ पे इसके लिए कोई इमेज नहीं मिल रही तो इसका मतलब ये फंक्शन ही नहीं है, ये फंक्शन ही नहीं है, ये फंक्शन नहीं है तो ये वन वन भी नहीं बन सकता, भले ही उसकी कंडीशन को फुलफिल कर रहा हो। कंडीशन क्या कहती है, हर एक के लिए अलग अलग इमेज देखनी चाहिए, बट कंडीशन पे ये भी ध्यान दो, कंडीशन ये कहती है कि डिस्टिंक्ट एलिमेंट्स ऑफ एक्स, यानी कि एक्स के जितने भी डिस्टिंक्ट एलिमेंट्स हैं उन सब के लिए होना चाहिए, तो यहाँ पे नहीं हो रहा है, तो ये फंक्शन ही नहीं है, इसलिए वन वन भी नहीं होगा। अच्छा, ये वाला फंक्शन हमारा वन वन कहला रहा था। एक और एग्जाम्पल यहाँ पे लिया हुआ है मैंने जो कि है many one function. अच्छा, डेफिनेशन जो हमें गिवन है NCERT में, वहाँ पे हमारे पास इसके बाद अदरवाइज लिख के यही बोल रहा है कि अगर ऐसा नहीं होता, यानी कि हर एक के लिए अलग अलग इमेज देखने को नहीं मिलती, अगर इसके अलावा कुछ और चीज़ होती है तो वो फंक्शन हमारा मैनी वन कहलाएगा। इसके अलावा और क्या हो सकता है? इसके अलावा ये हो सकता है कि दो अलग अलग एलिमेंट्स के लिए हमारे पास सेम इमेज मिल जाए, या फिर तीन अलग अलग एलिमेंट्स के लिए हमारे पास सेम इमेज बन जाए। तो अगर ऐसा हो रहा होगा तो वो सारे के सारे मैनी वन में कहलाएंगे। मैनी वन का मतलब यहाँ बहुत सारे हैं और उनकी एक इमेज देखने को मिल रही है, जैसा इस केस में हो रहा है। वन की इमेज ए मिल रही है, टू की इमेज ए मिल रही है और थ्री की इमेज क्या मिल जा रही है, बी मिल जा रही है। और अभी अभी जब मैंने कोई रिकैप करवाया था वहाँ पे मैंने बोला भी था, अगर फंक्शन के केस में कुछ इस टाइप का बन रहा है, है ना, यानी कि बहुत सारे एलिमेंट्स हैं और उनकी एक ही इमेज देखने को मिल रही है, ऐसा पॉसिबल है, होता है फंक्शन में, बट वो फंक्शन किस टाइप का कहलाता है, वो टाइप होती है many one function. तो एक ही डेफिनेशन में दोनों चीज़ें हमें बताई गई हैं, one one function के बारे में भी और many one function के बारे में भी। तो यहाँ पे मैंने जस्ट आपको एग्जाम्पल के साथ समझाने की कोशिश करी है। इसके बाद मैं आपको फंक्शन यानी कि one one function जो है मैथमेटिकली कैसे प्रूव किया जाता है वो बताने वाला हूँ, और उससे भी पहले मैं many one function को मैथमेटिकल फॉर्म में कैसे लिखा जाता है वो बताऊंगा, उसके बाद हम वन वन पे जाएंगे। तो इस चीज़ को नोट करो, इसके बाद मैं नेक्स्ट वही बताने वाला हूँ। तो मैथमेटिकल फॉर्म के लिए मैंने वही एग्जाम्पल लिया है, बस थोड़े से इसमें चेंजेस करें हैं। इस सेट का नाम मैंने x ले लिया और दूसरे वाले का y लिया है, और इसमें एक फंक्शन लग रहा है जिसका नाम है f। उसे डिफाइन नहीं करा है, बट इसमें एक चीज़ समझने वाली क्या है, पहले मैं वो ऑब्जर्व करवा लेता हूँ कि इस फंक्शन में अगर वन रखा गया है तो हमें क्या मिल रहा है, a मिल रहा है। उसी तरीके से अगर इस फंक्शन में टू रखा जा रहा है तो भी हमें क्या मिल रहा है, a मिल रहा है, और अगर फंक्शन में थ्री रखा जा रहा है तो हमें b मिल रहा है। तो कुल मिला के बात है यहाँ पे ये वाली समझने वाली, यहाँ पे f1 रखने पे हमें a मिला, f2 रखने पे भी a मिला, तो क्या इन दोनों बातों से मैं यहाँ पे f1 is equals to F two लिख सकता हूँ? बिल्कुल लिख सकते हैं। इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए हम ऐसा लिख सकते हैं। इसी बात को मैं इन जनरल में लिखाने वाला हूँ। सपोज that मैंने यहाँ पे ले लिया x one comma x two belongs to X. इसके बाद मैं लूँगा suppose Suppose f x one is equals to f x two, then x one does not equals to x two. अब देखिए ये जो बात मैंने लिखी यहाँ से f x one is equals to f x two, then x one does not equals to x two, ये तरीका है मैनी वन को मैथमेटिकली शो करने का। अब देखिए हो क्या रहा है इसमें, इसमें ये हो रहा है कि x one comma x two दो अलग अलग एलिमेंट लिए, इनको आप रिलेट कर सकते हो वन और टू के साथ। यहाँ पे भी हमने दो अलग अलग एलिमेंट लिए थे, ठीक है। F x one is equals to f x two का मतलब इतना है कि फंक्शन में अगर एक्स वन रखा गया उसकी एक इमेज मिली होगी। सपोज that मैं यहाँ पे मान लेता हूँ कि फंक्शन में एक्स वन रखने पे वाई मिला, उसी तरीके से फंक्शन में एक्स टू रखने पे भी हमें क्या मिला होगा, वाई मिला होगा, f x two is equals to y. तो इन दोनों बातों से हमने क्या कंक्लूड करा कि f x one is equals to है एफ एक्स टू के बराबर, ठीक है। इसके बाद then इसका मतलब क्या होगा, एक्स वन और एक्स टू बराबर नहीं होंगे, जैसे कि यहाँ पे हो रहा है, ये रहा एक्स वन और ये रहा एक्स टू। अगर मैं f one is equals to f two लिख रहा हूँ तो यहाँ से एक कंक्लूजन ये भी तो आ सकता है ना कि जो भी हम एक्स वन और एक्स टू रखने वाले हैं वो इक्वल नहीं होंगे। जैसे कि यहाँ पे one does not equals to two के इक्वल आ रहा है, क्योंकि हमारे पास मैनी वन के केस में किस टाइप का केस बनता है, कुछ इस तरीके का, दो अलग अलग एलिमेंट है। सपोज that मेरे पास है वन और टू, इन दोनों की हमें क्या मिली, एक ही इमेज देखने को मिली जो कि थी ए। इस बात को अगर मैं इन जनरल वे में लिखता हूँ, जहाँ पे मैं लिखूँगा एक्स वन और एक्स टू, तो अगर ये दोनों अलग अलग एलिमेंट हैं तो उन बात को मैथमेटिकल इसी तरीके से तो लिखा जाता है, और अगर इनकी एक ही इमेज देखने को मिल रही है तो कुछ इस टाइप का हो रहा होगा, यानी एक्स वन की इमेज वाई जैसा कि यहाँ लिखा है, वैसे ही एक्स टू की इमेज वाई। तो मैनी वन फंक्शन शो करते समय हमें ये लिखना पड़ता है f x one is equals to f x two, और यहाँ से हम कंक्लूजन ये निकाल सकते हैं कि एक्स वन और एक्स टू डिफरेंट होंगे, क्योंकि ये अगर डिफरेंट होंगे तभी तो जाके हमारे पास कुछ इस तरीके का, जैसे लाइन बन रही है इस तरीके का, इस तरीके का फिगर बन के आएगा जो ये बताएगा कि इन दोनों की इमेज हमें क्या मिल रही है, सेम मिल रही है, यानी कि फंक्शन क्या होगा, मैनी वन होगा। तो यही तरीका होता है किसी भी मैनी वन फंक्शन को इन जनरल वे में समझाने का, और इसको कह सकते हैं हम मैथमेटिकल फॉर्म। ये वाली फॉर्म मैंने इसलिए बताई क्योंकि जब वन वन की डेफिनेशन है यहाँ पे हमारे पास गिवन है ये मैथमेटिकल फॉर्म में, इसको समझने के लिए हमें ये वाली पूरा बैकग्राउंड समझ में आना चाहिए, क्योंकि इन्हीं बातों का इनडायरेक्ट वे में यहाँ पे यूज़ किया गया है, और इसी चीज़ का हम यूज़ करेंगे जब भी हमारे पास कोई क्वेश्चन दिया रहेगा जहाँ पे हमें वन वन प्रूफ करना होगा। अब देखिए यहाँ पे क्या गिवन है, मैं रीड कर देता हूँ। For every x one comma x two belongs to x, यानी कि हमारे पास जो भी सेट है उसमें एलिमेंट लिए एक्स वन और एक्स टू, फिर उसने रखा यहाँ पे, यानी कि f x one is equals to f x two की कंडीशन में रखा। अब ये कंडीशन अभी अभी हमने देखी किसकी है, मैनी वन की है। और इस बात का क्या मतलब है, इस बात का ये मतलब है कि फंक्शन में एक्स वन और एक्स टू रखा गया, उन दोनों की इमेज क्या मिली, सेम मिली।
यहाँ पे इस बात का ये मतलब है, ठीक है। यानी कि यहाँ पे क्या करा जाता है, कॉन्ट्राडिक्शन का यूज़ किया जाता है। स्टार्टिंग में हम लेते हैं कि ये मैनी वन है, लास्ट में ये प्रूफ कर देते हैं कि ये मैनी वन नहीं है, ये One One है, कॉन्ट्राडिक्शन की हेल्प से। क्योंकि अगर हम ये चीज़ ले रहे हैं यानी f x one is equals to f x two ले रहे हैं, तो इसका मतलब इंप्लाइज that हमें क्या मिलना चाहिए था, x one is equals to x two के बराबर नहीं आना चाहिए था। ये मिला था ना, x one does not equals to x two. But यहाँ बट यहाँ पे क्या कह रहा है, यहाँ पे कह रहा है x one is equals to x two. तो यही हमारे पास क्या होता है, टर्निंग पॉइंट होता है, जो ये कंक्लूड करता है कि ये फंक्शन हमारे पास One One है। इस पूरी बात को मैं एक क्वेश्चन में अप्लाई करूंगा तब जाके बेटर समझ में आएगा, बट अभी फ़िलहाल आपको जस्ट एक रीडिंग लेनी थी और ये वाली चीज़ आपको नोट डाउन करनी है जिसमें मैंने मैनी वन की मैथमेटिकल फॉर्म बताई है। इसके बाद मैं One One की मैथमेटिकल फॉर्म डिटेल में बताने वाला हूँ, जहाँ पे मैं एक पर्टिकुलर क्वेश्चन लूँगा और वहाँ पे इन सारी बातों को यूज़ करके उसे One One प्रूफ करेंगे। और उसी क्वेश्चन की तरह हमें लगभग हर क्वेश्चन में वही तरीका अपनाना है और उसी तरीके से किसी भी फंक्शन को हम One One प्रूफ कर रहे होंगे। तो इसे नोट करो, इसके बाद मैं वही बताता हूँ। तो One One के लिए मैंने एक क्वेश्चन लिया हुआ है, NCERT का ही क्वेश्चन है। यहाँ पे हमारे पास कहता है show that function f N to N, यानी नेचुरल नंबर से नेचुरल नंबर का सेट हमें लेना है। डिफाइंड करा हुआ है function f x is equals to two x, काफ़ी सिंपल फंक्शन है। इसे हमें शो करना है कि One One है। इसी तरीके के हमारे पास क्वेश्चन रहते हैं और वहाँ पे हमें ये वाली जो मैथमेटिकल फॉर्म है इसका यूज़ करना होता है। अब ये यूज़ करना काफ़ी आसान है, यानी कि अगर मैं आपको एक बार बता दूंगा तो आप रट लोगे, रटने के बाद वही तरीका आप लगभग हर क्वेश्चन में उसे अपना भी लोगे और आंसर आपका सही भी आ जाएगा। बट आपको बैकग्राउंड समझना है। बैकग्राउंड यानी कि वो चीज़ हम क्यों कर रहे हैं, किस वजह से वो चीज़ करने से हमारा फंक्शन One One प्रूफ हो जा रहा है, वो चीज़ भी आपको समझनी चाहिए। तो उसी के लिए मैंने आपको वो बैकग्राउंड दिया हुआ था। अब मैं आपको बता रहा हूँ कि कैसे One One लिखा जाता है और साथ के साथ ये भी समझाऊंगा कि ऐसा क्यों लिखा जा रहा है। तो उस बॉक्स में मैंने वही चीज़ें रखी हैं जो मैनी वन के लिए बताई थी। अब यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ One One शो करते हुए हमें क्या चीज़ लिखनी होती है। तो अगेन यहाँ पे मैं कह दूंगा कि let x one comma x two belongs to N, natural number को बिलोंग करता है, क्योंकि अब की बार हमारे पास एक पर्टिकुलर क्वेश्चन गिवन है और वहाँ पे सेट भी गिवन है, तो इसलिए हम लेंगे x one comma x two belongs to N. इसके बाद आप लोगे सपोज, हम लेंगे suppose f x one is equals to f x two. अब देखिए ये जो कंडीशन है यही हमें यहाँ पे गिवन थी। अच्छा, ये जो कंडीशन है ये किसकी है, ये मैनी वन की कंडीशन है। मैनी वन की कंडीशन इसलिए है क्योंकि ये बात क्या कह रहा है कि x1 और x2 रखने पे, फंक्शन में x1 और x2 रखने पे हमें सेम इमेज मिली होगी, जिस वजह से हमने f x one is equals to f x two के बराबर रख दिया। यानी कि यहाँ पे कॉन्ट्राडिक्शन का यूज़ हो रहा है। हम स्टार्टिंग में ये लेके चल रहे हैं कि ये फंक्शन हमारा मैनी वन है और आखिरी में हमें इम्प्लाइज करके क्या मिलना चाहिए, x one is equals to x two. अगर ऐसा मिल रहा है तो इस बात से ये कंक्लूड होगा कि ये मैनी वन नहीं One One है, क्योंकि अगर ये मैनी वन होता तो हमें x one does not equals to x two मिलता ना, क्योंकि मैनी वन की कंडीशन अभी अभी हमने देखी थी, क्योंकि हमारे पास x1 और x2 अगर डिफरेंट होंगे तभी तो कुछ इस तरीके का फिगर हमें मिलेगा जो कि ये कंक्लूड करवाएगा कि फलाना फंक्शन हमारा क्या है, मैनी वन है। बट यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे अगर हमें x1 x2 के बराबर मिल गया, पहले तो हम लेके आते हैं कैसे होता है। ये स्टेप करने के बाद फंक्शन जो हमें गिवन है वहाँ पे इसकी वैल्यू रख दो, यानी कि function f x is equals to two x given है, अगर इस पर आप टी रखोगे, मान लीजिए आपसे बोला गया कि x की जगह पे टी रखिए, तो आप क्या लिखोगे, f t is equals to two t. इसी तरीके से एक्स वन रखना है तो एफ एक्स वन कितना हो जाएगा, two x one is equals to x two रखोगे वो भी कितना हो जाएगा, टू एक्स टू। और इसी तरीके से आपको हर क्वेश्चन में प्रोसीड करना है और ये सबसे सिंपल तरीका होता है one one function को शो करना। टू से टू कैंसिल हो जाएगा और हमें क्या मिल गया, x one is equals to x two. तो यानी कि आप क्या लेके चले, f x one is equals to f x two लेके चले, फंक्शन में आपने पुट करा, आपको क्या मिल गया, एक्स वन बराबर है एक्स टू के, यानी कि ये आपने वन वन शो कर दिया। ठीक है, अब देखो उसमें हुआ क्या, हमने शुरुआत किससे करी, x1 और x2 अलग अलग हैं और उनकी सेम इमेज मिल रही है, जो कि y ले लेता हूँ थोड़ी देर के लिए। इस चीज़ से हमने शुरुआत करी क्योंकि हमने f x one is equals to f x two लिया था, ठीक हो गया। बट हमें क्या मिल गया, एक्स वन और एक्स टू बराबर है, यानी कि जो चीज़ें हमने मानी थी, यानी कि हमने ये माना था कि एक्स वन एक्स टू अलग अलग हैं और वो क्या है, एक मैनी वन है, वो सब कुछ गलत है क्योंकि एक्स वन और एक्स टू दोनों बराबर हैं। अब जब ये बराबर होंगे तो एक्स वन और एक्स टू के लिए हमें सिंपल एक लाइन खींचनी पड़ेगी जो कि हमें इमेज दे रही होगी किसकी, वाई की, यानी कि ये एलिमेंट एक्स वन भी है और यही एलिमेंट हमारा एक्स टू भी है, यानी कि वो डिफरेंट एलिमेंट नहीं थे, वो क्या थे, सेम ही एलिमेंट थे। तो उसी पर्टिकुलर एक एलिमेंट के लिए हमें क्या मिल रही है, एक ही इमेज मिल रही है जो कि क्या है, y है। तो इसी वजह से यहाँ पे f x one is equals to f x two मिलने के बाद जब हम उसमें सॉल्व करते हैं और अगर हमें एक्स वन बराबर एक्स टू मिल जाता है तो हम यहाँ पर से यहाँ पे चले जाते हैं, और जैसे ही हम यहाँ पे जाते हैं इस बात का सिंपल ये कंक्लूजन निकाला जाता है कि एक एलिमेंट की हमें एक ही इमेज देखने को मिल रही है, जो कि हमारी वन वन की डेफिनेशन कहती थी। तो यही तरीका होता है मैथमेटिकली शो करने का। उसके बाद हम लास्ट में लिख देंगे हेंस एफ इज़ वन वन। तो इस बात से क्या कंक्लूड हो चुका है कि ये वन वन है, तो हम सिंपल लिखेंगे हेंस एफ इज़ वन वन। और यही तरीका हमें हर क्वेश्चन में अप्लाई करना है। तो मैंने जो बैकग्राउंड आपको समझाने की कोशिश करी थी उसका यूज़ यहाँ पे आता है अंडरस्टैंड करने के लिए कि ये स्टेप हम क्यों लिख रहे हैं। तो जहाँ तक है आपको ये चीज़ समझ में आ चुकी होगी कि जो ये प्रोसीजर मैंने बताया है वो क्यों अपनाया जाता है और कैसे f x one is equals to f x two रखने पे अगर हमें एक्स वन एक्स टू के बराबर मिलता है तो वन वन क्यों कहा जाता है। तो यही उसका रीज़न है।
तो इस चीज़ को आप नोट कर सकते हो। इसके बाद मैं आपको onto function के बारे में बताता हूँ। तो अगला फंक्शन देखते हैं जो कि है हमारा onto function. इसका दूसरा नाम हमारे पास Surjective भी है, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाता है क्योंकि क्वेश्चन हमारे पास Surjective के नाम से भी पूछा जा सकता है। तो दोनों ही नाम आपके लिए इंपॉर्टेंट है, जैसे कि One One का नाम था Injective और onto का नाम है Surjective. तो डेफिनेशन हम शुरू करते हैं, डेफिनेशन समझेंगे, उसके बाद हम इन तीन एग्जाम्पल में अप्लाई करेंगे इस डेफिनेशन को और चेक करेंगे क्या ये फंक्शन onto है या नहीं। तो शुरू करते हैं। ये कहता है कि a function f x to y is said to be onto if every element of y, यानी कि y set, दूसरा वाला सेट, ठीक है, y set के हर एक एलिमेंट इमेज होना चाहिए, is image of some element of x। कहने का मतलब इतना है कि जो हमारा दूसरा सेट है y, उसके हर एक एलिमेंट इमेज होने चाहिए किसी ना किसी एलिमेंट के लिए जो कि x में होने वाले हैं। इस बात को मैं इसमें अप्लाई करता हूँ क्योंकि शुरू में थोड़ी चीज़ें कॉम्प्लिकेटेड लगती है, बट जैसे ही आप एग्जाम्पल देखोगे तो तुरंत समझ जाओगे कि ये डेफिनेशन क्या कहना चाहती है। देखिए यहाँ पे एक मैंने एग्जाम्पल लिया है, ये है एफ वन, एक्स और वाई सेट लिया हुआ है। अब देखो ये डेफिनेशन कहती है कि वाई सेट के जितने भी एलिमेंट, अब देखो यहाँ पे कितने एलिमेंट है, ए बी सी, वो इमेज होने चाहिए किसी ना किसी एलिमेंट के लिए जो कि कहाँ होंगे, एक्स में होंगे। यानी कि इस बात को मैं ऐसे भी बोल सकता हूँ कि यहाँ पे जितने एलिमेंट हैं वाई सेट में वो कवर होने चाहिए। कवर का शॉर्ट मतलब इतना है कि यहाँ पे जितने भी एलिमेंट हैं उनमें कोई भी एलिमेंट ऐसा नहीं छूटना चाहिए जो कि इमेज ना बने यहाँ के किसी ना किसी एलिमेंट के लिए। अब इस एग्जाम्पल पे देखो, वन की इमेज ए है, टू की इमेज ए है, थ्री की बी है, फोर की सी है। क्या इस वाई में कोई भी ऐसा एलिमेंट छूटा जो यहाँ के किसी एलिमेंट के लिए इमेज का काम ना कर रहा हो? कोई भी नहीं छूटा। ये देखो, ये ए क्या है, वन और टू की इमेज है, ये बी क्या है, थ्री की इमेज है, ये सी क्या है, फोर की इमेज है। अगर यहाँ पे कोई एलिमेंट बचता जो कि किसी की भी इमेज नहीं कहला रहा है तो ये फंक्शन onto नहीं होता, क्योंकि डेफिनेशन हमसे कहती है यहाँ के सारे एलिमेंट कवर होने चाहिए। कवर मैं शॉर्ट में बोल रहा हूँ, बट डेफिनेशन कुछ और बात कहती है। बात क्या कहती है कि यहाँ पे हर एक इमेज का काम करना चाहिए यहाँ के किसी ना किसी एलिमेंट के लिए। तो यहाँ पे क्या हो गया, ये इसकी डेफिनेशन को फुलफिल कर रहा है, तो ये एफ वन फंक्शन क्या कहलाएगा, onto कहलाएगा। एक और बार इस क्वेश्चन में अप्लाई करते हैं। यहाँ पे देखो वाई एलिमेंट कितने हैं हमारे पास, ए बी सी ले लेते हैं, इसे डी हटा देता हूँ, ए बी सी हैं। अब यहाँ पे जितने भी एलिमेंट्स हैं वो किसी ना किसी की इमेज होनी चाहिए, ठीक है, इमेज। अच्छा वो किसकी इमेज होंगी, यहाँ के किसी ना किसी एलिमेंट के लिए। अब देखो वन की इमेज बी है, टू की इमेज ए है, थ्री की इमेज भी क्या है, सी है। यानी कि हर एक एलिमेंट इमेज का काम कर रहा है किन एलिमेंट्स के लिए, एक्स के एलिमेंट के लिए। तो अगेन ये इस डेफिनेशन को फुलफिल कर रहा है, तो ये भी क्या हो जाएगा हमारे पास, onto function हो जाएगा।
अब आखिरी एग्जाम्पल देखते हैं। आखिरी एग्जाम्पल में मैंने एफ थ्री फंक्शन लिया है, एक्स वाई लिया हुआ है, वाई में मैंने A B C D element लिए हुए। अब देखो वन की इमेज तो ए है, बी टू की इमेज बी है, थ्री की इमेज सी है, डी ऐसा एलिमेंट छूट गया वाई में जो किसी की भी इमेज नहीं कहला रहा, सही है। तो इसका मतलब ये क्या होगा, onto function नहीं होगा, क्योंकि ये इसकी डेफिनेशन को फुलफिल नहीं कर रहा है, क्योंकि उसने बोला हुआ है एवरी एलिमेंट, यानी कि y का हर एक एलिमेंट इस बात को फुलफिल करना चाहिए। यहाँ पे हमें d दिख गया जो इस बात को फुलफिल नहीं कर रहा है, तो ये onto function नहीं कहलाएगा। तो हम यहाँ पे लिख देते हैं not onto, ये ऑन्टो नहीं है। तो अगर वन वन और ऑन्टो में बेसिक डिफरेंस देखा जाए तो इतना है कि आपको वन वन के लिए ये देखना होता है कि यहाँ के हर एक एलिमेंट के लिए, यानी कि डिस्टिंक्ट एलिमेंट्स के लिए हमें डिस्टिंक्ट इमेजेस मिले, और onto function में हमें दूसरे सेट में देखना होता है और ये देखना होता है, बस इतना देखना होता है कि वो किसी ना किसी के लिए इमेज का काम करना चाहिए जो कि इस सेट के एलिमेंट्स के लिए होगा। तो यही चीज़ें हमारे पास वन वन और ऑन्टो में डिफरेंस होती हैं। तो यही चीज़ हमें समझनी थी ऑन्टो के लिए। तो अगर आपको ये तीनों एग्जाम्पल समझ में आ गए हैं तो ऑन्टो की जो बात कहती है डेफिनेशन वो बिल्कुल अच्छी तरीके से क्लियर होगी। इसके बाद जो डेट is वाली बात है यहाँ से फॉर एवरी वाई वगैरह, इसको मैं एक एग्जाम्पल के साथ एक्सप्लेन करूँगा, तो तब तक आप इस चीज़ को नोट करो। और एक आखिरी बात जो इसमें रिमार्क है इसको भी मैं एक्सप्लेन करता हूँ। रिमार्क कहता है कि f x to y is onto, यानी कि कोई फंक्शन जो एक्स से वाई पे लग रहा है वो ऑन्टो कब कहलाएगा अगर रेंज ऑफ एफ बराबर होगी वाई के। अब रेंज का क्या मतलब होता था, रेंज का हमने मतलब जाना था, रेंज क्या होती है, अगर हमारे पास जो भी इमेजेस हैं उनका कलेक्शन हमारा क्या कहलाता है, रेंज। अगर इस केस में बात करूं तो ए बी सी तीनों इमेजेस का काम कर रहा है, तो यानी कि ये क्या होगी, एक रेंज होगी A comma B comma C. तो यहाँ पे बात ये कह रहा है कि अगर हमारे पास किसी फंक्शन के लिए जो रेंज है, ये रही रेंज, वो y के इक्वल हो जाती है, यानी y यानी दूसरा सेट। तो यहाँ पे दूसरा सेट क्या है, अगेन y है, यानी खुद ये है ए बी सी, तो यानी कि रेंज बराबर हो गई किसके, y के। तो अगर ऐसा हो रहा है तो वो फंक्शन हमारा क्या हो जाएगा, ऑन्टो हो जाएगा। वैसा ही इस केस में भी हो रहा है, ये है रेंज हमारे पास ए बी सी, ये वाली, ये अगेन किसके बराबर है, y के बराबर है, क्योंकि y में इससे ज़्यादा कोई एलिमेंट है नहीं। आखिरी वाला देखो, आखिरी वाले में हमारे पास रेंज क्या है, ए बी सी है, ये है रेंज। बट जो y फंक्शन है, देखो y क्या है, y is equals to है A B C D, D भी इंक्लूडेड है। तो देखो y यानी कि जो सेट है वो बराबर नहीं है किसके, रेंज के, तो इसका मतलब ये ऑन्टो भी नहीं होगा। तो यानी कि ऑन्टो के लिए हमारे पास एक और कंडीशन का सहारा हम ले सकते हैं कि अगर फंक्शन की रेंज बराबर आती है उस दूसरे सेट के तो हम कहेंगे वो फंक्शन ऑन्टो है।
तो ये तरीके होते हैं किसी भी फंक्शन को चेक करने का, बट हमें जो जनरली यूज़ करना होगा वो ये वाला तरीका होगा, that is करने के बाद। और देखना हमें अल्टीमेटली वही बात होती है कि इधर के एलिमेंट इमेजेस का काम करना चाहिए और सारे के सारे एलिमेंट होने चाहिए। तो इन पॉइंट्स को नोट करो। इसके बाद मैं आपको नेक्स्ट एक क्वेश्चन पिक करते हैं जहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि ऑन्टो के लिए कैसे चेक किया जाता है। तो क्वेश्चन है हमारे पास क्या, prove that f N to N defined by f x is equals to x plus one is not onto. अब यहाँ पे हमें क्या है, एक फंक्शन गिवन है f x is equals to x plus one, ये ऑन्टो नहीं है, इस बात को प्रूव करना है। तो अगेन हमें डेफिनेशन अप्लाई करनी होगी। और होता क्या है, प्रॉब्लम यहाँ पे अराइज होती है कि किस तरीके से हमें लिखना है एग्ज़ाम में या फिर किसी भी टेस्ट में आप अपेयर हो रहे हो, वहाँ पे कैसे लिखना है वो चीज़ समझ में नहीं आती। समझ में तो ये आ चुका है कि onto function होता क्या है, बट उस बात को यहाँ पे कैसे अप्लाई करा जाए और कैसे अपनी बात को रखा जाए एग्जामिनर के सामने, तो वही चीज़ मैं आपको यहाँ पे समझाने वाला हूँ। और एग्जामिनर के सामने हमें क्या चीज़ें लिखनी होती है, ये वाली लाइन, ये जो आखिरी वाली लाइन है फॉर एवरी वगैरह करके, इसको समझना भी ज़रूरी है, सिर्फ रट के काम नहीं बनने वाला, क्योंकि ये वाली जो स्टेटमेंट है ये भी वही बात कह रही है जो हम पढ़ चुके हैं, जो हम समझ चुके हैं इससे पिछले एग्जाम्पल में। तो इसी को हमें अप्लाई करना है, इसी क्वेश्चन में अप्लाई करूंगा और साथ के साथ मैं समझाता भी चलूँगा कि ये बात कह क्या रहा है। अब देखो, पहले इसकी जो वर्किंग है वो कंप्लीट कर लेते हैं, यानी फंक्शन क्या है, f x is equals to x plus one. अब हमें मालूम है नेचुरल नंबर पिक करने, यहाँ से वन पिक करूँगा, इस फंक्शन में रखूँगा, ये है एफ वन, वन प्लस वन कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा। इसी तरीके से टू रखा जाएगा, टू प्लस वन क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। इस तरीके से हमें एलिमेंट्स मिलेंगे। सिंपल सा फंक्शन है। तो वही मैंने यहाँ पे एरो डायग्राम बनाया, वन की टू इमेज, टू की थ्री, थ्री की फोर, इसी तरीके से हमें मिलते रहेगा। ठीक है, अब देखो यहाँ पे मुझे इस चीज़ को समझाने के लिए पहले तो मैं यहाँ पे कुछ चीज़ें एज्यूम करता हूँ। एज्यूम क्या करता हूँ कि मैं इस डेफिनेशन के हिसाब से इसका नाम थोड़ी देर के लिए एक्स कह देता हूँ, क्योंकि मुझे समझाना है इस वजह से ले रहा हूँ, अदरवाइज़ ये नेचुरल नंबर है और ये भी नेचुरल नंबर है। लिखेंगे एन और एन ही, और इसको मैं कह देता हूँ वाई, सही है। और क्या होता है कि इसके जो भी एलिमेंट्स हैं, नेचुरल नंबर के जो भी एलिमेंट्स हैं वन टू थ्री फोर फाइव, इन सभी को मैं इन जनरल एक्स कहूँगा, स्मॉल एक्स, ठीक है। और इधर के जितने भी एलिमेंट्स हैं इनको स्मॉल वाई का नाम दिया जाएगा, सही है। अब जो मैं डेफिनेशन समझाऊंगा आपको बिल्कुल अच्छी तरीके से समझ में आएगी। देखना डेफिनेशन क्या कहती है, ये कहता है कि for every y belongs to capital Y, यानी कि जो छोटा वाई है हमारे पास ये वाला, और ये क्या है कैपिटल वाई, बड़ा वाला सेट, तो हर एक वाई यानी कि इस सेट का हर एक एलिमेंट है ना, for every y belongs to Y. अच्छा क्या होना चाहिए उसके लिए, एग्जिस्ट करना चाहिए, there exist small x belongs to capital X, यानी कि ये कैपिटल एक्स है पूरा सेट, इसमें रहने वाले एक्स एग्जिस्ट करने चाहिए, यानी कि स्मॉल एक्स, यानी कुल मिला के बात इतनी है, इधर के सेट के जितने भी एलिमेंट्स हैं, जितने भी सारे के सारे, उनके लिए एक x ज़रूर एग्जिस्ट करना चाहिए, स्मॉल x ज़रूर एग्जिस्ट करना चाहिए जो इस सेट का हिस्सा होगा, सही है, सच दैट, और इस तरीके से होना चाहिए कि उस x को, वो वाला x यानी कि जो एफ एक्स है उसको अगर फंक्शन में रखोगे तो आपको क्या मिले, y मिले, सही है। अब इस बात को मैं अप्लाई करवाता हूँ, देखना। मुझे इस वाले केस के लिए 2 पिक करा, ठीक है, मैंने 2 पिक करा। इस 2 के लिए क्या मुझे एक x मिल रहा है इस सेट से? बिल्कुल मिल रहा है। क्या मिल रहा है? 1 मिल रहा है। उस 1 को मैंने इस फंक्शन में रखा तो क्या मुझे दोबारा से 2 मिला? बिल्कुल मिला, ये मिला ना, f one is equals to two. तो वही बात तो है, इस 1 का नाम क्या है? स्मॉल एक्स, मैंने बताया ना यहाँ से लेना है, और ये जो मिल रहा है वो क्या है? स्मॉल वाई है। तो यानी कुल मिला के बात यहाँ पे ये हुई है कि इस सेट में रहने वाले हर एक एलिमेंट के लिए आपको एक एक्स मिलना चाहिए। उस एक्स को जब आप इस फंक्शन में रखोगे तो आपको दोबारा से वही वाई मिलेगा। एक और बार अप्लाई करते हैं, ये रहा 3। क्या इस 3 के लिए मुझे कोई x मिल रहा है इस वाले सेट में? बिल्कुल मिल रहा है। कौन? 2। इस 2 को हमने पिक करा और इस फंक्शन पे रखा, और क्या मुझे फिर से 3 मिल रहा है? बिल्कुल मिल रहा है, F two is equals to three, तभी तो एरो मारा हुआ है। इसी तरीके से आप 4 के लिए भी ले सकते हो। इस 4 के लिए क्या आपको x मिल रहा है? बिल्कुल मिल रहा है। क्या मिल रहा है? 3 मिल रहा है। इस 3 को आपने इस फंक्शन में रखा, आपको फिर से क्या मिलेगा? 4 ही तो मिलेगा। तो F three is equals to कितना मिला? 4। तो इस पूरी बात को f x is equals to y से ही तो डिनोट किया जाएगा। तो वही बात यहाँ पे कह रहा है क्या, for every y belongs to capital Y there exist, एक एक्स एग्जिस्ट करना चाहिए जो कि इस कंडीशन को फुलफिल करेगा, f x is equals to y. तो वही सारी चीज़ें यहाँ पे हमने अप्लाई करी, किसके लिए? 2 के लिए, 3 के लिए, 4 के लिए, बाकी सब के लिए भी सेम इसी तरीके से अप्लाई होते रहेगा। बट एक चीज़ देखिए, इस क्वेश्चन में एक 1 छूट जा रहा है, ये वाला 1 छूट जा रहा है जिसके लिए कोई भी x एग्जिस्ट नहीं कर रहा है, जिसको कि आप अगर इस फंक्शन पे रखोगे तो आपको फिर से क्या मिलेगा? 1 मिलेगा। यानी कुल मिला के एक 1 बच गया जो किसी के लिए भी इमेज का काम नहीं करने वाला। किसके लिए करना चाहिए था? यहाँ के एलिमेंट्स के लिए। तो इसका मतलब ये onto function नहीं होने वाला, क्योंकि ये इसकी डेफिनेशन को फुलफिल नहीं कर रहा है। अब देखो इस बात को लिखोगे कैसे, है ना, यही तो इंपॉर्टेंट है, इसमें लिखना, लिखना आना चाहिए। अब देखो इसको लिखने के लिए आप कहोगे f is not onto as for one belongs to capital N, ये वाला 1 है ना, one belongs to capital N there does not exist X belongs to N such that such that f x is equals to y. अगर ये कंप्लीट बात जो मैंने आपको यहाँ पे समझाई, अगर ये समझ में आ चुकी है तो ये चीज़ लिखना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। आपको लगभग हर क्वेश्चन में इसी तरीके से लास्ट स्टेटमेंट लिख के ख़त्म करना पड़ता है कि ये ऑन्टो है या नहीं है। इस केस में ऑन्टो नहीं था तो यही हमारा सॉल्यूशन होगा। वही बात जो मैं आपको अभी तक समझा रहा था वही तो लिखी है। क्या लिखा है कि हमारे लिए यहाँ पे एक वन बच रहा है जो एन को बिलोंग करता है, उस वन के लिए कोई भी एक्स नहीं मिल रहा है। वो एक्स कहाँ से मिलेगा? इसी एन से तो मिलेगा। एक्स नहीं मिल रहा है सच that क्या होना चाहिए था, उस एक्स को उस फंक्शन पे रखने पे वाई मिलना चाहिए था। तो वही बात मैंने यहाँ पे लिखी हुई है। और ये बात आती कहाँ से? इसी डेफिनेशन से आती है। तो वही सारी चीज़ें आपको लिखनी है, बस समझ में आना चाहिए कि ये आखिरी बात कह क्या रहा है। तो आप लगभग हर क्वेश्चन में इसी तरीके से लिख पाओगे, तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। और ये क्या होगा, इसका सॉल्यूशन होगा। बाकी जितना मैंने यहाँ पे सब कुछ लिखा हुआ है ये आपको समझाने के लिए मैंने लिखा हुआ है। आप चाहे तो इन सारी चीज़ों को स्किप कर सकते हो, आप इस चीज़ को ज़रूर नोट कर सकते हो। और एक्स और वाई लिखने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये मैंने डेफिनेशन से रिलेट करवाने के लिए यहाँ पे लिखा हुआ है। तो इसी तरीके से हमें ऑन्टो के फंक्शंस को अटेम्प्ट करना होता है। अब इसके बाद एक और क्वेश्चन लेता हूँ जो कि एग्जाम्पल नंबर सेवन है आपकी NCERT का, और उसे कंप्लीट करने के बाद आखिरी में कुछ रिमार्क है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो उसको करने के बाद हमारा ये लेक्चर फिनिश हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, इसके बाद नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग इसके क्वेश्चंस पिक करेंगे, जहाँ पे हर एक क्वेश्चन में हमें वन वन ऑन्टो इन्हीं के साथ डील करनी है और वहाँ पे कैसे लिखा जाता है, क्या अप्रोच रहेगी, वो सब कुछ हम डिटेल में देखेंगे। तो इसे नोट कर सकते हैं। इसके बाद मैं आपको नेक्स्ट एग्जांपल बताता हूँ। तो नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं, NCERT का ही एग्जांपल है, काफ़ी अच्छा एग्जांपल है और यहाँ पे आप चीज़ें रिलेट कर पाओगे रियल लाइफ से। तो जितना चीज़ें आप एग्जाम्पल के थ्रू समझने की कोशिश करोगे उतनी अच्छी तरीके से आपको चीज़ें समझ में आएगी। अब यहाँ पे हमारे पास देखिए क्या है, एक सेट है 50 स्टूडेंट्स का जो कि क्लास टेंथ के हैं, किसी भी स्कूल के हैं। लेट कहता है f A to N be a function defined by f x is equals to this, इसको अभी समझेंगे। Show that f is one one but not onto. वही चीज़ें अप्लाई करनी है जो अभी हम सीख के आए थे, वन वन और ऑन टू। तो वन वन है ये शो करो और ऑन टू नहीं है ये चीज़ शो करो वगैरह। अब सपोज that मैं मान लेता हूँ कि ए सेट है मेरे पास, ये चीज़ें हमें विजुअलाइज करनी चाहिए, समझनी चाहिए। अब ए सेट है उसमें पचास स्टूडेंट्स हैं, तो मैं ले लेता हूँ कि इसमें क्या है, स्टूडेंट्स हैं, एस वन है, एस टू है, इसी तरीके से एस फिफ्टी है, पचास स्टूडेंट है, ठीक है। दूसरा सेट किसका है, नेचुरल नंबर्स का है।
नेचुरल नंबर्स का सेट यहाँ पे बना लेता हूँ, 1 2 3 4 एंड सो ऑन, इस तरीके से क्या रहेगा, इनफाइनाइट रहेगा। अब ऑब्जर्व करने वाली बात क्या है? ऑब्जर्व करने वाली बात यह है कि ये है एक फाइनाइट सेट जिसमें सिर्फ 50 स्टूडेंट हैं और ये है एक इनफाइनाइट सेट जो कि नेचुरल नंबर्स का चल रहा है। ठीक हो गया। अब फंक्शन समझो, फंक्शन क्या कह रहा है? फंक्शन कह रहा है f x is equals to roll number of student x, roll number of student x. अब देखो फंक्शन में होता क्या है, फंक्शन में यह होता है कि जो पहला सेट है उससे एलिमेंट उठाते हैं, इस फंक्शन में रखते हैं और हमें क्या मिलता है, एक वैल्यू मिलती है जो इस सेट की होती है। तो वही चीज़ ये भी करेगा। मैंने वहाँ से एक स्टूडेंट उठाया एफ एस वन, जो कि क्या है, एक्स है, यानी कि यहाँ के जितने भी एलिमेंट्स हैं उनको स्मॉल एक्स बोला जाता है, अभी अभी लिखा था हमने, और यहाँ के जितने भी एलिमेंट्स हैं उनको as a small Y treat किया जाता है। तो यहाँ से मैंने एस वन पिक करा, यानी एक्स की जगह पे रखा। अब मुझे क्या मिलेगा, रोल नंबर मिलेगा, किसका, उस स्टूडेंट का। कौन सा स्टूडेंट है, पहला वाला है। तो मान लेते हैं कि इसका रोल नंबर होगा 1, सही है। इसी तरीके से एफ एस टू रखा गया होगा, इसका रोल नंबर होगा 2। इसी तरीके से जब हम पहुंचेंगे एफ एस फिफ्टी तक, यानी कि 50वां स्टूडेंट पिक किया जाएगा, उसका रोल नंबर आ गया मान लो 50, क्योंकि नेचुरल नंबर्स हैं 1 2 3 4 50 तक जाएंगे, सही हो गया। तो कुल मिला के इस तरीके का यहाँ पे हमें क्या मिलेगा, फंक्शन मिलेगा। ठीक हो गया। अब यहाँ पे हमसे कहता है 1 1 है। अब 1 1 के लिए हमने क्या चीज़ देखी थी, 1 1 के लिए हमने ये बताया था कि यहाँ पे क्या होना चाहिए, हर एक एलिमेंट के लिए जो कि डिस्टिंक्ट है हमें डिस्टिंक्ट इमेजेस मिलनी चाहिए। अब देखो एस वन के लिए मुझे 1 मिलेगा, एस टू के लिए 2 मिलेगा, एस थ्री के लिए 3 मिलेगा, इसी तरीके से मुझे एलिमेंट्स मिलते रहेंगे। एस फिफ्टी के लिए हमें क्या मिलेगा, 50 मिल जाएगा। तो क्या कभी ऐसा कुछ हो रहा होगा कि दो डिफरेंट स्टूडेंट के सेम रोल नंबर होंगे? ऐसा नहीं होगा, है ना। दो स्टूडेंट के सेम रोल नंबर नहीं हो सकते। तो यानी कि हमारे पास ये केस 1 1 की डेफिनेशन को फुलफिल कर रहा होगा। तो वही चीज़ हमें यहाँ पे लिखनी है सॉल्यूशन में। हम यहाँ पे लिखेंगे no two distinct elements of A have same image, same image, hence f is 1 1। तो f क्या कहलाएगा हमारा, 1 1। वही बात जो मैंने आपको अभी बोली, मैंने क्या बोला कि कोई भी दो ऐसे एलिमेंट नहीं मिलेंगे जिनकी हमें सेम इमेज मिले। अगर ऐसा होता तो ये क्या कहलाता, मैनी वन कहलाता, बट ये 1 1 है तो वही चीज़ हमने लिखी है, no two distinct elements of A have same image hence f is 1 1। तो यही चीज़ हमें लिखनी है। ठीक हो गया। अच्छा, कुछ स्टूडेंट का डाउट ये हो सकता है कि क्या अगर हम फेयर में इसको कर रहे हैं तो ये वाली बात और ये वाली बात कंप्लीट हम लिख सकते हैं? बिल्कुल लिख सकते हैं। ऐसा कोई ज़रूरी नहीं कि आप स्टैंडर्ड प्रोसीजर फॉलो करो जैसा कि आपकी NCERT में गिवन है। अगर आपको इस तरीके से समझ में आता है तो आप उसी तरीके से लिखिए।
बट ऐसा भी होना चाहिए कि सामने वाले को, यानी कि जो भी एग्जामिनर है आपकी कॉपी चेक कर रहा है, उसे भी समझ में आना चाहिए कि आपने लिखा क्या है। तो ये सारी चीज़ भी आप लिख सकते हो और आखिरी में इस तरीके से इसको ख़त्म कर सकते हो। अब आखिरी वाला देखते हैं जिसमें हमें क्या करना है, ऑन टू है या नहीं ये चेक करना है। काफ़ी सिंपल सा है। देखो ऑन टू के लिए हमने क्या पढ़ा हुआ है कि इस सेट के जितने भी एलिमेंट्स हैं उनके लिए कोई ना कोई ऐसा एलिमेंट यहाँ पे एग्जिस्ट करना चाहिए जिसके लिए वो इमेज का काम करे, यानी कि यहाँ पे कोई भी एलिमेंट नहीं छूटना चाहिए। अब देखो जैसे ही 50 पूरा होगा, यहाँ पे तो स्टूडेंट खत्म हो गए, इसके बाद कोई एलिमेंट्स है नहीं, यहाँ पे तो हमारे पास कंटिन्यू चलेंगे 51, 52, 53 इस तरीके से इनफाइनाइट है। तो एक चीज़ बताओ, क्या 51 या फिर 52 या फिर 53 या फिर 100 इनके लिए कोई ऐसा एक्स यहाँ पे एग्जिस्ट करेगा जो कि इसके लिए इमेज का काम करेगा? बिल्कुल नहीं करने वाला। यानी कि यहाँ से कोई भी ऐसा एलिमेंट नहीं मिलेगा जिसको इस फंक्शन पे रखने पे हमें वैल्यू मिले यहाँ पे। तो हम यहाँ से कोई भी एक एलिमेंट ले लेते हैं जो कि है 51। तो 51 के लिए हमें ऐसा कुछ नहीं मिल रहा है तो उसी का हम एग्जाम्पल ले लेंगे और यहाँ पे इसको ऐसे कंक्लूड करेंगे जैसा कि पिछले क्वेश्चन में करा था हमने। हम यहाँ पे लिखेंगे f is not onto as for 51 belongs to N there does not exist, कोई भी x exist नहीं करता है, there does not exist x belongs to A। देखो सेट डिफरेंट है आपकी बार, 51 बिलोंग्स टू एन ये वाला सेट, और जो x है यहाँ से वो किसको बिलोंग करेगा, a को। तो there does not belongs to x belongs to A such that f x is equals to y. तो वही चीज़ लिखनी है जो हमने इससे पिछले क्वेश्चन में भी लिखा था। तो काफ़ी आसान सी चीज़ है, आपको बस विजुअलाइज करना आना चाहिए। तो इसका सॉल्यूशन ये कंप्लीट है, आप इस चीज़ को नोट कर सकते हो। इसके बाद मैं आपको नेक्स्ट एग्जांपल बताता हूँ जो कि है 13 और 14, और वहाँ से काफ़ी इंपॉर्टेंट रिमार्क निकल के आता है जो कि समझना काफ़ी ज़रूरी है क्योंकि एक मार्क के क्वेश्चन में वो चीज़ें पूछी जा सकती हैं। तो इसे नोट करो, इसके बाद मैं वही बताता हूँ। तो इस लेक्चर का आखिरी टॉपिक देखते हैं जिसमें मैं आपको एक रिमार्क बताने वाला हूँ। एक काफ़ी इंपॉर्टेंट रिमार्क है जो आपकी NCERT में पेज नंबर 10 पे गिवन है। वहाँ पे क्या है, एग्जाम्पल 13 और 14 के बाद ये रिमार्क गिवन है। तो 13 और 14 इस रिमार्क को वेरीफाई कर रहे होते हैं, तो इस वजह से एग्जाम्पल भी समझना ज़रूरी है और इस रिमार्क को। अगर मैं एग्जामिनर होता तो इस रिमार्क से ज़रूर एक मार्क्स का क्वेश्चन बनाता, बट जनरली क्या करते हैं मैक्सिमम स्टूडेंट इस चीज़ को स्किप कर देते हैं। वन वन पढ़ा, मैनी वन पढ़ा, ऑन टू पढ़ा और सीधे जंप करते हैं एक्सरसाइज में। काफ़ी इंपॉर्टेंट रिमार्क है और आसानी से समझ भी आ जाता है। तो पहले मैं रिमार्क समझाऊंगा, उसके बाद एग्जाम्पल देखेंगे। तो देखो रिमार्क इतनी सी बात कहता है, ये कहता है कि अगर मेरे पास कोई वन one function है और इस तरीके से सेम सेट होना चाहिए, सही है, तो वो क्या होगा, नेसेसरली ऑन्टो भी होगा। यानी कि मेरे पास अगर कोई एक सेट x है और उस सेट x से x पे एक फंक्शन अप्लाई करा जा रहा है और अगर वो एक वन one function है तो वो ऑन्टो भी ज़रूर होगा, और वाइस वर्सा यानी उल्टा भी ज़रूर होगा, यानी कि अगर वो एक onto function है तो ज़रूरी है कि वो One One भी होगा। अब ये होगा किसके लिए? फाइनाइट सेट के लिए, यानी कि x का फाइनाइट होना बेहद ज़रूरी है। अगर x से x में एक फंक्शन लग रहा है और x हमारा फाइनाइट है और आपको दे दिया गया कि वो एक One one function है तो डेफिनेटली वो ऑन्टो भी होगा, या फिर उल्टा भी दे सकता है। अगर वो आपको देता है कि वो एक onto function है तो वो डेफिनेटली One One भी होगा। यही ये रिमार्क हमें बताता है। और आखिरी में हमें यहाँ पे ये बताता है कि इनफाइनाइट सेट के लिए ये केस ज़रूरी नहीं है। तो अगर जैसे ही आपको इनफाइनाइट सेट दिखे वहाँ पे आप ये कंडीशन हो, अप्लाई हो रही है ऐसा ज़रूरी नहीं होता। इससे पिछले वाला क्वेश्चन ही देख लीजिए, वहाँ पे हमारे पास One One हो रहा था बट ऑन्टो नहीं हो रहा था, क्योंकि जो नेचुरल नंबर का सेट था वो क्या हो जा रहा था, इनफाइनाइट हो जा रहा था। तो यहाँ पे ज़रूरी क्या है, एक तो सेम सेट हो, साथ के साथ फाइनाइट भी होना चाहिए। तो यही रिमार्क हमारा ये दोनों एग्जाम्पल वेरीफाई करवाते हैं। अब देखिए यहाँ पे दिया क्या है, यहाँ पे है कि शो करो एक onto function है, ये एक onto function रहा होगा और ये One One होगा हमेशा, ये बात हमें इसमें शो करनी थी। तो जितनी भी थ्योरी आपको इसमें लिखी हुई है मैं वो समझाऊंगा और आपको उसके बाद एक जस्ट रीडिंग लगानी है, आपको अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा कि वो थ्योरी कह क्या रही है। अब देखिए यहाँ पे थ्योरी जो स्टार्ट करता है, जो सॉल्यूशन शुरू करता है, वो कॉन्ट्राडिक्शन का हेल्प लेता है। हमसे यहाँ पे बोला गया है कि ये एक One one function होगा, ये प्रूफ करो। तो सॉल्यूशन जो शुरू करा गया है वो इस तरीके से करा गया है कि ये One One नहीं है ऐसा मान लेते हैं, ठीक है, One One नहीं है ऐसा मान लेते हैं। चलिए अगर One One नहीं है तो क्या होगा, मैनी वन होगा। हमने पढ़ा हुआ है डेफिनेशन में, अगर One One नहीं होता तो मैनी वन होगा, ऑफकोर्स सी बात है। तो यानी कि अगर वन की इमेज वन है, सपोज यहाँ मान रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे हमें गिवन नहीं है, ये क्वेश्चन है ना वन टू थ्री से वन टू थ्री सेट गिवन है, फंक्शन क्या है, क्या इमेजेस मिल रही हैं, ऐसा कुछ गिवन नहीं है। तो अगर ये One One नहीं है तो शायद ये हो रहा होगा कि वन की इमेज वन मिल रही होगी और टू की भी इमेज वन मिल रही होगी, ये होना ज़रूरी है। और थ्री की इमेज हो सकता है कुछ भी मिल जाए तो मैं ले लेता हूँ कि टू हो रही होगी, सही है। तो अब ये क्या रहा, One One नहीं है, ठीक हो गया। यानी कि सॉल्यूशन जैसा हमने शुरू करा था कि ये One One नहीं है, वही बात मैंने यहाँ पे शो करी, ठीक हो गया। अब देखो अगर ये One One नहीं है और अगर ऐसा इस पे एरो डायग्राम बन रहा होगा तो ये तो ऑन्टो भी नहीं हो रहा है, ये ऑन्टो भी नहीं हो रहा है, क्योंकि देखो ना यहाँ पे एक थ्री छूट गया, इस थ्री के लिए मुझे कोई भी एलिमेंट यहाँ पे नहीं मिल रहा है जिसमें लेता हूँ कि ये One One नहीं है, तो ये हमें क्या मिल जा रहा है, ऑन्टो भी नहीं होगा, ऐसा ज़रूर मिलेगा। आप कोई और केस भी लेके देख सकते हो, बट देखो क्वेश्चन में हमें क्या गिवन था कि ये तो ऑन्टो है, तो यानी कि जो बात हम लेके चले थे कि ये वन वन नहीं होने वाला, और उससे हमें क्या मिल रहा है कि ये ऑन्टो भी नहीं होने वाला, तो ये बातें क्या कर रही है, कॉन्ट्राडिक्ट कर रही है। क्योंकि क्वेश्चन हमसे कहता है कि ये ऑन्टो है, अच्छा अगर ऑन्टो है तो जो हम लेके चले थे कि ये वन वन नहीं है वो बात गलत है, ये वन वन ज़रूर होगा, क्योंकि अगर इसे वन वन होना है तभी जाके ये क्या हो पाएगा, ऑन्टो भी हो पाएगा। और हमें क्या गिवन है कि ये एक onto function है, तो सपोज that इसमें कुछ ऐसा बन रहा होगा कि टू की टू इमेज मिल रही होगी और थ्री की थ्री इमेज मिल रही होगी। आप कोई और तरीके से भी इसे जोड़ सकते हो, बट ये डेफिनेट है कि अगर ये फाइनाइट है, ये रहा एक्स, ये भी रहा एक्स, दोनों फाइनाइट थे, एक गिवन था कि ये ऑन्टो है, यानी कि यहाँ के जितने भी एलिमेंट्स हैं वो सब कवर हो रहे हैं, उनका हमें एक्स मिल रहा होगा जिसको कि फंक्शन पे रखने पे ये इमेजेस मिल रही होंगी। तो ऑन्टो है तो वन वन भी डेफिनेटली होगा। यही बात आपको थ्योरी में कंप्लीट लिखी हुई है एग्जाम्पल नंबर थर्टीन में। अब आप जब उस थ्योरी को कंप्लीट लिखोगे आपको बिल्कुल अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा कि वो थ्योरी कह क्या रही है। वही चीज़ कह रही है जो मैंने भी आपको hindi में समझाया, ठीक है। तो एक बार रीडिंग कर लेना। तो एग्जाम्पल थर्टीन कवर हो गया। फोर्टीन देखो, फोर्टीन में हमसे कहता है show that a one one function f जो इस सेट से इस सेट में लग रहा है वो पक्का ऑन्टो भी होगा। अब सिंपल सी चीज़ है, एरो डायग्राम बना के जब वेरीफाई कर लेते हैं कि one two three one two three है। अब ये कह रहा है कि वन वन है, अब वन वन है तो इसका मतलब हो सकता है कि इसमें कुछ इस तरीके की इमेजेस देखने, देखने को मिल रहा होगा कि वन की इमेज वन हो गई, टू की थ्री हो गई, थ्री की टू हो गई। ऐसा होना चाहिए ना, क्योंकि वन वन है, वन वन की कंडीशन फुलफिल होनी चाहिए। अब देखो वन वन की कंडीशन फुलफिल हो रही है तो सीधे सीधे इंप्लीकेशन मिल रहा है क्या, ये ऑन्टो भी होगा। तो सिंपल सा यहाँ से हमारे पास एरो डायग्राम से कंक्लूड हो जाएगा। और यही बात आपकी थ्योरी में भी लिखी होगी क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में। तो यही दो एग्जाम्पल हमारे पास समझने थे और इन्हीं एग्जाम्पल को वेरीफाई करा जाता है जो ये रिमार्क कहता है। तो ये रिमार्क काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हो सकता है बोर्ड में आपसे एक मार्क्स में पूछ लिया जाए। और इस बात का ज़रूर ध्यान रखना कि इनफाइनाइट सेट में ऐसा कोई कंक्लूजन हम नहीं दे सकते। तो इसी के साथ ये लेक्चर ख़त्म करते हैं और जितना भी इस एक्सरसाइज के लिए ज़रूरी कॉन्सेप्ट हमें सीखना था वो सब कुछ हम सीख चुके हैं। इसके बाद नेक्स्ट लेक्चर में हम इसके क्वेश्चंस पिक करेंगे और हर एक क्वेश्चन को सॉल्व करते हुए चलेंगे। Thank you so much for watching this video.